तो हेलो फ्रेंड, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारी इस R K Mobile Solution में। आज आज हमारे पास एक हैंडसेट आया है जो कि Redmi Note 8 का हैंडसेट है। आप देख सकते हो ये ये इसका कंडीशन मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका कंडीशन जो है बिल्कुल फ्रेश कंडीशन में है। इसमें थोड़ा सा काम हुआ है, यहाँ पे एक जंपर मारा है, शायद चार्जिंग को बाईपास किया होगा उसके लिए। और यहाँ पे हल्का सा एक रजिस्टर मिसिंग है, मैंने चेक कर लिया था कि इसमें थोड़ा सा पेस्ट वगैरह लगा हुआ है, तो यहाँ पे इसलिए एक रजिस्टर मिसिंग है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको अच्छे से दिख रहा होगा। तो इसको मैं सबसे पहले इसमें क्या बता देता हूँ, इसमें जैसे चार्जिंग पे लगा, इसमें कुछ भी एम्पियर कंज्यूम नहीं हो रहा हमारे सिक्स पोर्ट पे, जो हमारा चार्जर सिक्स पोर्ट का जो चार्जर एडेप्टर होता है उसमें कुछ भी चार्जिंग का एम्पियर कुछ भी नहीं ले रहा, बिल्कुल आपको नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पे लगा हुआ है। तो मैं इस अकेला वीडियो बना रहा हूँ उसकी वजह से मैं आपको दिखा नहीं पा रहा, लेकिन इसमें कुछ भी चार्जर का कोई भी एम्पियर शो नहीं किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे आपको बूट केबल लगा के दिखा देता हूँ। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि ये ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ Redmi Note 8 के ऊपर और जो फेस कैम के साथ मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ये मेरा पहला वीडियो है। वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। जैसे देख सकते हो मैंने बूट केबल को लगा दिया है, लेकिन वहाँ पे कुछ भी ऑटो रीडिंग यहाँ पे नहीं लिया है, ठीक है। जैसे मैं इसको बूट केबल को एक ही बार प्रेस करूँगा तो वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट ज़ीरो मतलब एट्टी मिली एम्पियर पे स्टक हो रहा है। आपका एट्टी में भी हो सकता है, नाइन्टी में भी हो सकता है, ठीक है। सिर्फ एक बार सिर्फ बूट केबल को छोड़ दिया, देख सकते हो अभी एट्टी वन हो गया है। आ, तो इसमें अभी ये जैसे बूट केबल को छोड़ दिया तो इसमें कुछ भी मतलब स्टक हो गया है, एट्टी एट्टी वन पे स्टक है, ठीक है। शॉर्टिंग वगैरह कुछ इसमें नहीं है। चलो अब डायरेक्टली मैं आपको इसको निकाल के फिर आपको माइक्रोस्कोप की स्क्रीन से दिखा देता हूँ। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट में बताना। इसके बाद मुझे फेस कैम वाला वीडियो बनाना चाहिए कि ऐसे नॉर्मल वीडियो बनाना चाहिए, आप नीचे कमेंट में बता देना। चलो अब सीधा चलते हैं माइक्रोस्कोप की स्क्रीन के ऊपर, आगे आपको इसका ट्रेसिंग बताता हूँ कहाँ से फॉल्ट है, कम्प्लीटली इसका ट्रेसिंग देखेंगे।
तो फ्रेंड मैं स्कीमेटिक को ओपन कर लेता हूँ और वहाँ पे जो हमारा रजिस्टर मिसिंग था उसमें उसमें कितने वैल्यू का था, कितने किलो ओम्स का था, वो हम देखेंगे। हाँ, तो देख सकते हो हमने लेआउट और डायग्राम दोनों को ओपन करके रखा है। तो मैं सबसे पहले आपको इसमें अच्छे से दिखाने की पूरा कोशिश करूँगा और इसमें से आपको कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिलेगा। तो वीडियो के साथ बने रहे। तो मैं आपको जो रजिस्टर हमारा मिसिंग है उसको उसके ऊपर मैं लेके जा जाऊंगा। आपको देख सकते हो जो आर सत्रह जीरो पाँच है हमारा जो कैपेसिटर बड़ा वाला है कैपेसिटर, उसके ऊपर एक रजिस्टर मिसिंग था। जैसे मैं फ़ोन को ओपन किया तभी मुझे पता चल गया था। उसको हमने कॉपी किया और हम स्कीमेटिक में पेस्ट करेंगे। देख सकते हो यहाँ पे आर सत्रह जीरो पाँच का ये ज़ीरो आर की रजिस्टर है। तो आप इस टाइम से आपको मैं कहूँगा कि आप वहाँ पे रजिस्टर ही लगा दे। एक्चुअली वहाँ पे कैसा होता है, ज़ीरो आर की रजिस्टर है तो हम डायरेक्ट वहाँ पे एक जंपर लगा देंगे ना तो भी हमारा काम हो जाएगा। तो देख सकते हो हम आ, आ चुके हैं माइक्रोस्कोप की स्क्रीन पे। सबसे पहले जहाँ पे जहाँ पे पेस्ट वगैरह लगा है, जो भी भाई ने जो भी दुकानदार ने इसमें पहले काम किया, एक एक शॉपकीपर का हैंडसेट है ये, उन्होंने मुझे दिया है कि कम्प्लीटली डेड हो गया है। तो उन्होंने शायद चार्जिंग नहीं हो रहा करके उन्होंने शायद एक वायर से जंपर किया था, क्या किया था पता नहीं। आ, देखने के देखने से तो लग रहा है कि यहाँ पे एक वायर बाईपास किया होगा। तो सबसे पहले उसको हम क्लीन कर लेते हैं, क्योंकि साफ़ सुथरा बोर्ड रहेगा तो देखने में भी अच्छा लगेगा, काम करने के लिए भी अच्छा लगेगा। तो सबसे पहले हम क्लॉथ की मदद से हम पूरे बोर्ड को क्लीन कर लेंगे, जहाँ जहाँ पे यहाँ पे पेस्ट वगैरह लगा है। आपके पास कोई भी कभी भी कोई भी हैंडसेट है रिपेयर के लिए, आप उसको पहले अच्छे से क्लीन करो, फिर उस पर काम करने की कोशिश करो। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हल्का फुल्का पेस्ट वगैरह लगा है, तो हम उसको पहले क्लीन कर लेते हैं। शायद उसको आयरन की वजह से, आयरन की मदद से लगाने की कोशिश किया गया है, उसकी वजह से वहाँ पे थोड़ा देख सकते हो जो हमारा पीसीबी है स्क्रैचेस हो चुका है वहाँ पे। तो देख सकते हो कैपेसिटर के बिल्कुल ऊपर में जो हमारा ज़ीरो आर का रजिस्टर है वो मिसिंग है। वहाँ पे हम डायरेक्टली एक जंपर लगा देंगे ना तो भी हमारा हैंडसेट में जो भी प्रॉब्लम अगर उससे है तो वो काम हो जाएगा। तो हम मैं कहूँ कहना चाहूँगा, जो भी मैं हमेशा कहता हूँ, जो भी कंपोनेंट आपका मिसिंग हो आप वहीं पे लगाओ, क्योंकि हर एक कंपोनेंट का कुछ ना कुछ काम होता है, कुछ ना कुछ सेफ्टी होता है। तो जब भी आप चाहे कैपेसिटर हो, रजिस्टर हो, डायोड हो, टीबीएस डायोड हो, या कोई भी कैपेसिटर हो, कुछ भी कोई भी कंपोनेंट हो, कॉयल हो, कुछ भी हो, तो आप वहीं पे आप वापस से वहाँ पे रिप्लेस कर दें। तो मेरे पास मैं दूसरे एक स्क्रैप बोर्ड से मैं एक ज़ीरो आर का रजिस्टर ढूंढ लिया है, मैंने ढूंढ के रखा था पहले ही, तो मैं आपके सामने उसको निकाल के वहाँ पे इंस्टॉल करूँगा। उसके बाद हमारे अब मैं आपको चेक करा के दिखाऊंगा कि इसमें कम्प्लीटली हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं होता है।
वीडियो आपको कैसा लग रहा है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको कुछ डाउट है, कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट में बता सकते हो। और स्टार्टिंग में जो इंट्रो में मैंने काफ़ी भाई पूछते हैं कि आपका नंबर मिलेगा क्या नहीं, तो आप वीडियो जैसे ही स्टार्ट होता है तो आपको स्क्रीन के ऊपर ही नंबर वहाँ पे आपको व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, तो आप वहीं से मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हो। कॉल करना है तो भी कर सकते हो, मैं प्रेफर करूँगा कि आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज ही करें, तो मैं आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन रिप्लाई आपको ज़रूर मिल जाएगा। देख सकते हो रजिस्टर को हमने सक्सेसफुली इंस्टॉल कर दिया है। बोर्ड को थोड़ा कूल होने देते हैं और फिर उसको क्लीन कर लेते हैं। देख सकते हो बोर्ड हमारा क्लीन हो चुका है लगभग, और भी थोड़ा सा गंदा हुआ है वो मैं बाद में साफ़ कर दूंगा। तो फ्रेंड देख सकते हो यहाँ पे हमने अपने स्क्रीन के ऊपर तो मैंने आपको माइक्रोस्कोप की स्क्रीन के ऊपर तो दिखा दिया कि हमारा एक ज़ीरो आर का जो रजिस्टर था वो मिसिंग की वजह से ये प्रॉब्लम हुआ है कि नहीं। हमने देख सकते हो आप, आपके पास कभी भी कोई भी हैंडसेट डेड कंडीशन में आया है ना, तो सबसे पहले आप उसका आई स्कैन करो, उसमें सारे कंपोनेंट सही तरीके से लगा है या कोई डैमेज है, टूटा है फूटा है, जो कुछ भी है। सबसे पहले डेड कंडीशन में या कोई भी कंडीशन में आपके पास रिपेयर के लिए अगर कोई भी हैंडसेट आता है तो सबसे पहले आप आई स्कैन करो, उससे आपको पता चल जाएगा कि प्रॉब्लम कहाँ पर है कहाँ पर नहीं है। अगर आपको हैंडसेट फ्रेश दिखता है तो फिर आगे उसमें उसका टीना का कैन शील्ड वगैरह जो कुछ भी होता है वो सारी चीज़ें निकालो, फिर आप उसमें ट्रेस करो। सबसे पहला काम आपका ये रहेगा कि जो भी हमारे नए टेक्नीशियन भाई है और जो पुराने हैं उनको तो पता ही है, जो नए टेक्नीशियन है तो उनको मैं यही कहना चाहूँगा, कोई भी हैंडसेट आए, चाहे डेड आए, कोई भी प्रॉब्लम के लिए आए, सबसे पहले आप उसका आई स्कैन करो। अगर ऊपर से कुछ नहीं दिख रहा है, शील्ड वगैरह हटा के, तो कभी-कभी कैपेसिटर शॉर्ट होने की वजह से उसका कलर थोड़ा चेंज हो जाता है, कोई कोई बार ऐसा होता है कि उसका कॉयल टूट जाता है उसकी वजह से। इसीलिए मैं कहना चाहूँगा जब भी आपके पास हैंडसेट आए आप अपनी तरफ से पूरे अच्छे से देखो उसमें क्या कंडीशन है, पूरे एक एक कोना हर एक बोर्ड में हर एक एक कोने की वजह से जो रजिस्टर इसमें प्रॉब्लम था, जो नहीं था, मिसिंग था, वो हमने लगा दिया है। अभी मैं आपको सेट को फिट करके मैं आपको दिखाता हूँ बोर्ड को कि हमारा हैंडसेट चालू होता है कि नहीं होता है। कभी कभी क्या होता है, जैसे चार्जिंग नहीं लिया, कभी चार्जिंग हमारा एम्पियर कुछ भी शो नहीं किया उसमें, उसकी वजह से कभी कभी क्या होता है कि शॉर्टिंग की वजह से भी होता है। कभी कभी होता है कि ई एम एम सी की, क्योंकि वो स्टॉक हो स्टक हो रहा था, 80-90 पे स्टक हो जाता है, तो हमारा ध्यान कहाँ जाता है ई एम एम सी के ऊपर, कई कई बार सॉफ्टवेयर की तरफ। कभी कभी इसमें क्या होता है ऑटो ई डी एल भी ले लेता है, 80 पे 90 पे स्टक होने के बाद ऑटो ईडीएल मोड में भी जाता है, तब हमें फ्लैशिंग करके देखना होता है या तो फिर ईएमएमसी निकाल के देखना होता है कि उसका हेल्थ वगैरह सही है कि नहीं है। देख सकते हो मैंने इसमें लगा दिया है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा चार्जिंग का लोगो आ चुका है। देख सकते हो सिर्फ एक रजिस्टर की वजह से हमारा हैंडसेट कम्प्लीटली डेड कंडीशन में चला गया था। अगर हम इस, उस रजिस्टर के ऊपर ध्यान नहीं देते थे और हम डायरेक्ट उसका शील्ड वगैरह निकालते थे, शॉर्टिंग चेक करते थे, ईएमएमसी चेक निकालते थे, प्रोग्रामिंग करते थे, तो फिर इसमें कोई मतलब नहीं। हमारा एक छोटा सा प्रॉब्लम था जो हमारा बाहर से ही प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ना ही हमारा जैसे का हैंडसेट फ्रेश कंडीशन का हैंडसेट है वो हमारा फ्रेश कंडीशन में ही हैंडसेट रह गया है। देख सकते हो शायद बैटरी इसमें पूरा लो है, उसकी वजह से हम थोड़ा सा वेट करेंगे। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे। इसका चार्जिंग कनेक्टर में थोड़ा सा दिक्कत लग रहा है मुझे, दूसरा कनेक्टर लगा के देखते हैं यूएसबी केबल। देख सकते हो दूसरा हमारा शायद केबल में भी दिक्कत हो सकता है। दूसरा केबल लगाया तो चार्जिंग देखो दो परसेंट दिखा रहा है। हम सेट को ऑन करा के दिखाते हैं आपको। देख सकते हो हैंडसेट हमारा ऑन हो चुका है। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। अब नीचे कमेंट में ज़रूर बताना कि हमें किस टाइप का वीडियो चाहिए, आपको फेस कैम वाला चाहिए या तो फिर डायरेक्ट नॉर्मल जैसे मैं अब तक के बना रहा था वैसे चाहिए। अब जैसे भी चाहिए आप बताना। देख सकते हो फ़ोन हमारा सेकंड बूट पे चला गया है। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। देख सकते हो फ्रेंड फ़ोन हमारा कम्प्लीटली ऑन हो चुका है। चलो फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट और एक वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, thanks for watching.